स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम Laplace transform को स्टार्ट करने जा रहे हैं। नेक्स्ट थ्री टू फोर वीडियोस में हमने इसी को ही स्टडी करना है। आज की वीडियो में बेसिकली हमने देखना है कि ये क्या होती है, इसको कैसे अप्लाई करते हैं, इसके क्या यूजेस हैं मैथमेटिक्स के अंदर, फिजिक्स में ये Laplace transform जो है इसकी क्या Physical significance है। उसके साथ साथ हम कुछ Basic functions जो हैं उनकी Laplace transform इस video में फाइंड करेंगे। नेक्स्ट वीडियोस में हम तो कॉम्प्लिकेटेड फंक्शंस की तरफ जाएंगे और उनकी ट्रांसफॉर्म को फाइंड करने के लिए वही रूल्स हम इस्तेमाल करेंगे जो आज की video में हम ड्राइव करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं। फंक्शन है एफ ऑफ टी, जो टी का फंक्शन है और इसकी वैल्यू डिफाइन है for all positive values of t, यानी इसकी जो डोमेन है उसमें टी ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक तमाम वैल्यूज़ पे ये फंक्शन डिफाइन है t is greater than equal to zero के लिए। और उसकी Laplace transform जो है उसको हम डिनोट कैसे करेंगे, हम उसको डिनोट करेंगे इस तरह से, ब्रैकेट साइन लगाएंगे और आगे एफ ऑफ टी लिखेंगे, जो भी फंक्शन होगा उसको। और इसको हम डिफाइन किस तरह से करेंगे, ये तो हमने डिनोट कर दिया, और defined बाय हम कह सकते हैं f of t is equal to, हमने डेफिनेट इंटीग्रल लेना है ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक, e की पावर माइनस एस टी, उसके बाद हमारे पास आएगा एफ ऑफ टी जो हमारा फंक्शन था जिसका हम ट्रांसफॉर्म लेने वाले हैं, इंटू डी टी। तो ये हमने डिफाइन भी कर दिया है कि जो भी फंक्शन है जिसकी ट्रांसफॉर्म हमने लेनी है उसके साथ हम e की power minus S T multiply करेंगे, उस फंक्शन को मल्टीप्लाई करेंगे, इंटीग्रेट करेंगे टाइम पे ज़ीरो से लेके इन्फिनिटी तक। S यहाँ पे कोई भी नंबर हो सकता है, S जो है वो कॉम्प्लेक्स भी हो सकता है और रियल भी हो सकता है, लेकिन S जो है अगर वो कॉम्प्लेक्स है तो उसका रियल पार्ट, और अगर वो रियल है तो एज ए होल S जो है उसे ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए, यानी S जो है वो नेगेटिव नहीं हो सकता, S को पॉजिटिव होना है, और, और अगर वो कॉम्प्लेक्स नंबर है तो उसके एटलीस्ट जो रियल पार्ट है उसका उसको ज़रूर पॉजिटिव होना है, ये हमने अज्यूम करना है।
स्टूडेंट्स, अब हम आ जाते हैं Laplace transform की एप्लीकेशन पे। मैथमेटिक्स के अंदर अगर देखें तो ये एक टूल के तौर पे इस्तेमाल होता है डिफरेंशियल इक्वेशंस को सॉल्व करने के लिए। उसके साथ साथ ये डिफरेंशियल इक्वेशंस को अलजबरिक इक्वेशंस में कन्वर्ट कर देता है, जिससे इसको उनको सॉल्व करने में आसानी हो जाती है। और अगर एक और चीज़ देखें, दो फंक्शंस अगर हमारे पास हैं एफ एंड जी, तो उनका कन्वोल्यूशन जो होता है, जो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड होता है, वो Laplace transform की मदद से मल्टीप्लिकेशन में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये इस लिहाज से भी मैथमेटिक्स में हमें हेल्प आउट करता है। अब आ जाएं फिजिक्स में कि इसकी Physical significance क्या है। आप देखते हैं कि आप जो आइडियल वर्ल्ड में फंक्शंस पढ़ते हैं वो किस तरह के होते हैं। मिसाल के तौर पे आइडियल वर्ल्ड में आपने देखा है आपके पास मास स्प्रिंग सिस्टम है, उसका डिस्प्लेसमेंट को टाइम से जब आप प्लॉट करते हैं अगेंस्ट, तो आपके पास इस तरह का फंक्शन आ जाता है जिसका मैग्नीट्यूड थ्रू आउट वही रहता है और ये कम नहीं होता। ऐसे फंक्शन के लिए अगर हम इंटीग्रेशन यूज करें तो हम क्या कहेंगे, अगर ये जस्ट कह लें कि एफ ऑफ टी है तो इसकी इंटीग्रेशन डी टी हो जाएगी जीरो से इन्फिनिटी तक हम यूज कर सकते हैं। लेकिन रियल वर्ल्ड में बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि चीज़ें हमेशा एक जैसी नहीं रहती। अगर फंक्शंस को देखें तो वो रियल वर्ल्ड में कुछ इस तरह के होते हैं। मिसाल के तौर पे कुछ ऐसे, अब आप देख रहे हैं कि ये, ये जो फंक्शन आपके सामने मैंने रिप्रेजेंट किया है, इसका एम्पलीट्यूड आहिस्ता आहिस्ता कम होता जा रहा है। तो रियल वर्ल्ड में बहुत दफ़ा ऐसी चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं जो जिसमें फंक्शंस डिके कर रहे होते हैं और उनका डिके एक्सपोनेंशियल डिके होता है। मिसाल के तौर पे आपके पास जो है वो सिग्नल ट्रांसमिशन है, जब ऑप्टिकल सिग्नल फाइबर के अंदर मूव करता है, जो जो वो डिस्टेंस कवर करता है उसके साथ साथ उसके अंदर जो है वो उसका मैग्नीट्यूड एक्सपोनेंशियली फॉल करता है। सिंपल हार्मोनिक ऑसिलेटर अगर रियल लाइफ में आप देखेंगे तो उसके साथ डैम्पिंग जो है वो जुड़ी होती है, डैम्पिंग की वजह से उसका एम्पलीट्यूड लगातार फॉल कर रहा होता है, उसके अंदर भी एक्सपोनेंशियल डिके आ रहा है। उसके साथ न्यूक्लियर फिजिक्स में अगर आप देखते हैं, वहाँ पे जो एटम्स हैं वो डिके कर रहे हैं और उनके जो तादाद है वो ई की पावर माइनस लैम्डा टी के लिहाज से रिड्यूस हो रही है, जहाँ पे लैम्डा डिके कांस्टेंट है। तो ना सिर्फ यहाँ पे एक्सपोनेंशियल डिके है, उसके साथ साथ अगर आप देखें कैपेसिटर है, कैपेसिटर से रिलेटेड कोई सर्किट है, उसमें जब कैपेसिटर डिस्चार्ज होता है तो कैपेसिटर का डिके भी एक्सपोनेंशियल होता है। तो बहुत सारी फिजिक्स की प्रॉब्लम्स हैं जहाँ पे फंक्शंस का बिहेवियर ऐसा नहीं होता बल्कि कुछ ऐसा होता है। वहां पे हम डायरेक्ट इंटीग्रेशन नहीं कर सकते, बल्कि वहां पे हम क्या करते हैं, इंटीग्रेशन की बजाय Laplace transform करते हैं और उसमें हम ये जो एक्सपोनेंशियल फॉल है इसको हम e की पावर माइनस एस टी से रिप्रेजेंट करते हैं और साथ में फंक्शन आ जाएगा और डी टी। तो इस तरह से हमने Laplace transform की Physical significance जो है उसको अंडरस्टैंड कर लिया।
अब हमने कुछ फंक्शंस की लाप्लास ट्रांसफॉर्म्स फाइंड करनी है और ये बताना है कि किस सिचुएशन में ये ट्रांसफॉर्म एग्जिस्ट करेगी। तो सबसे पहले हमारे पास फंक्शन है f of t is equal to t to raise power n। शुरू करते हैं। ये हमारे पास आ जाएगी, इस तरह हमने डिफाइन किया था ज़ीरो टू इन्फिनिटी ई की power minus s t into f of t d t. F of t की जगह उसकी वैल्यू पुट करें, आंसर आ गया आपके पास ज़ीरो टू इन्फिनिटी ई की power minus s t T की power n d t. Laplace transform exist करने से मुराद ये होता है कि ये जो इंटेग्रल आपके सामने लिखा गया है इसका जवाब फाइनाइट आएगा या इन्फिनिट आएगा। तो उस लिहाज से हमें पता लग जाएगा कि ये इसकी Laplace transform जो है वो एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही। तो अब हमने इसको सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए e की पावर में माइनस एस टी आ रहा है, इसको अगर हम सिंप्लीफाई कर लें तो बाकी को सिंप्लीफाई करना रिलेटिवली ईजी होगा। तो हम पुट करते हैं let s t is equal to x. Substitute करने के लिए हम एस टी को एक्स पुट कर देते हैं। अब हमारे पास टी आ जाएगा यहाँ से एक्स ओवर एस, डेरिवेटिव लें, डी टी आ गया, एस कांस्टेंट है तो डी एक्स ओवर एस आ गया। लिमिट्स देखें, जब टी ज़ीरो है तो एक्स भी ज़ीरो है, जब आपका टी इन्फिनिट हो जाएगा तो एक्स भी इन्फिनिट हो जाएगा बाय दिस इक्वेशन। इसका मतलब है लिमिट्स में कोई चेंज नहीं आनी। तो यहाँ पे आप पुट करो zero to infinity e to raise power minus s t की जगह माइनस एक्स सब्सटीट्यूट कर दिया, टी की पावर एन है इसकी जगह पुट करो एक्स ओवर एस की पावर एन, डी टी है इसको भी रिप्लेस कर दो डी एक्स ओवर एस से। अब आपने क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में ये पावर को खोल लेना है, ब्रैकेट को खोल लेना है, एक्स की पावर एन आ जाएगी, नीचे एस की पावर एन आ जाएगी। अब आप क्या करो, उससे अगले स्टेप में जाके इसको लिख दो ज़ीरो टू इन्फिनिटी ई की पावर माइनस एक्स, एक्स की पावर एन और एस की पावर एन प्लस वन हो जाएगा, इसको बाहर निकालो।
ये हमारे पास आ गया dx। यहाँ पे हम n के अंदर वन ऐड कर देते हैं और वन सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। इससे क्या होगा, इससे अब हम इसको गामा फंक्शन की फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। गामा फंक्शन होता है gamma n is equal to zero to infinity e to raise power minus x, x to raise power n minus one into d x. ये हमारे पास गामा फंक्शन का फार्मूला है। अगर n को हम n प्लस वन से रिप्लेस करते हैं तो ये आ जाता है ज़ीरो टू इन्फिनिटी ई की पावर माइनस एक्स, एक्स की पावर में जहाँ n आ रहा है वहाँ n प्लस वन कर दो, माइनस वन पहले से है वो रहेगा dx। अब अगर ये सारी चीज़ आप देखो तो ये सारी चीज़ आपके पास गामा n प्लस वन के बराबर है और ये यहाँ लिखी हुई है, तो इसकी जगह नेक्स्ट स्टेप में हम पुट कर देते हैं gamma n plus one over s की पावर n प्लस वन। ये गामा फंक्शन जो है इस पे प्रीवियस वीडियो मैंने की थी, अगर आपको कोई भी डाउट है आप वो वीडियो देख सकते हो, उसका लिंक यहाँ पे शो हो रहा होगा। अब यहाँ पे पहली बात ये है कि ये ट्रांसफॉर्म जो है ये एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी। अगर गामा एन प्लस वन जो है ये फाइनाइट हो तो इन दैट सिचुएशन ये ट्रांसफॉर्म एग्जिस्ट करेगी। गामा एन प्लस वन आपका अगर फाइनाइट है तो। ये फाइनाइट किस कंडीशन में होता है, जब तक एन प्लस वन आपका ग्रेटर देन ज़ीरो होता है तब तक जो है वो, मतलब गामा फंक्शन के अंदर जब तक कोई नंबर पॉजिटिव आ रहा है उसका जवाब फाइनाइट आता है, जब भी उसके अंदर ज़ीरो आ जाए या कोई नेगेटिव नंबर आ जाए उसका जवाब इन्फिनिट हो जाता है। तो अगर इसने फाइनाइट होना है n plus one greater than zero होगा, n is greater than minus one. तो जब तक टी की पावर एन जो है यानी एन माइनस वन से बड़ा है तब तक जो है वो ये Laplace transform एग्जिस्ट करेगी। अगर कोई आपसे कहता है कि टी की पावर माइनस वन बाई टू की Laplace transform एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी, तो डेफिनेटली करेगी, क्योंकि एन जो यहाँ पे आ रहा है वो माइनस वन से बड़ा है। लेकिन कोई अगर आपसे कहता है कि टी की पावर माइनस वन की Laplace transform क्या एग्जिस्ट करेगी, माइनस टू की Laplace transform क्या एग्जिस्ट करेगी, तो ये जो नंबर्स हैं जो नेगेटिव में हैं और नेगेटिव वन से छोटे हैं, नेगेटिव टू डेफिनेटली नेगेटिव वन से छोटा होता है, तो उस सिचुएशन में इनकी Laplace transform जो है वो एग्जिस्ट नहीं करती। तो जो माइनस वन से बड़े नंबर हैं उनकी वो अगर पावर में आ रहे हैं तो फिर Laplace transform एग्जिस्ट करेगी। ये इस गामा फंक्शन ने हमें बताया है। और ये प्रीवियस वीडियो में ये गामा फंक्शन की जो प्रॉपर्टी है कि गामा किसी पॉजिटिव नंबर का हमेशा फाइनाइट होता है, ये हमने स्टडी की थी। और गामा जो है वो ज़ीरो का इन्फिनिटी के इक्वल होता है, इसके बारे में भी मैंने आपको बताया था।
अब अगर स्पेसिफिक केस में n जो है वो माइनस वन से बड़ा है और कोई इंटीजर है, लेट्स से कि आप कह लो n जो है वो ज़ीरो वन टू थ्री कोई इंटेग्रल वैल्यू है इनमें से उसके पास कोई, तो ऐसी सूरत में आप गामा एन प्लस वन को पुट कर सकते हो एन फैक्टोरियल के इक्वल ओवर एस की पावर एन प्लस वन आ जाए। तो इस तरीके से ये आपके पास एक जनरल फार्मूला है जिससे आपके पास बहुत सारी फंक्शंस की Laplace transform जो है वो आ गई। अब आपके पास ये जनरल फॉर्म है जिसमें बहुत सारे फंक्शंस की ट्रांसफॉर्म आपको पता चल गई है। मिसाल के तौर पे आपसे अगर कोई पूछता है कि आप जो है वो t की पावर ज़ीरो की ट्रांसफॉर्म बताओ क्या होगी, तो बहुत आसान है, आप n को ज़ीरो पुट कर दो, ज़ीरो का फैक्टोरियल ओवर s की पावर ज़ीरो प्लस वन, तो ये ज़ीरो फैक्टोरियल आपके पास वन के इक्वल होता है, s की power zero plus one, one over s के इक्वल होती है, और t की पावर ज़ीरो अगर देखो तो वो क्या होती है, वो वन के इक्वल होती है। तो यानी वन की जो Laplace transform है वो वन ओवर एस के इक्वल आ गई इस फार्मूले से। अगर आपसे कहा जाए कि आप t की ट्रांसफॉर्म बताओ तो वो कितनी आ जाएगी, यही फार्मूला अप्लाई करेंगे, वो आपके पास वन ओवर एस स्क्वायर के इक्वल आ जाएगी। अगर आपसे कहा जाता है टी स्क्वायर की ट्रांसफॉर्म बताओ तो यही फार्मूला होगा और ट्रांसफॉर्म आपके पास जो है वो टू ओवर एस क्यूब के इक्वल आ जाएगी। तो इस तरह से टी की कोई भी पावर आ जाए तो आप ट्रांसफॉर्म आप फाइंड कर सकते हैं। अब हमारे पास फंक्शन गिवन है f of t is equal to e to raise power a t, तो इसकी ट्रांसफॉर्म हम फाइंड करते हैं। तो इसकी ट्रांसफॉर्म को हम रिप्रेजेंट करेंगे एफ ऑफ टी से उसी तरह से, और फार्मूला लिखें आगे zero to infinity e to raise power minus s t, आगे क्या आएगा, आगे आपके पास आ जाएगा f of t d t. अब एफ ऑफ टी की जगह उसकी वैल्यू पुट कर दें आप नेक्स्ट स्टेप में, तो ये आपके पास आ जाएगी ई की पावर माइनस सॉरी ई की पावर ए टी। अब दोनों को अगर इकट्ठा करें तो आप लिख सकते हैं zero to infinity e to raise power minus s minus a लिखा जा सकता है। नेगेटिव साइन ना लगाएं तो ए माइनस एस भी लिख सकते हैं, लेकिन किसी वजह से हम नेगेटिव साइन कॉमन लेके एस माइनस ए और इंटू डी टी लिख रहे हैं। अगर इसकी हम इंटीग्रेशन करते हैं तो इसका आंसर आएगा ई की power minus s minus a, यहाँ पे टी आ रहा है, ओवर में आ जाएगा माइनस एस माइनस ए और साथ में आ जाएगा ज़ीरो टू इन्फिनिटी। अब आप क्या करो, इसमें से ये चीज़ जो है ये बाहर ले आओ, minus one over s minus a.
अंदर क्या बचेगा, ई की पावर में पहले ये पुट करोगे तो आप अज्यूम करो कि एस जो है वो ए से बड़ा है। अगर एस ए से बड़ा होता है फिर क्या होता है, फिर आपके पास ये बनती है ई की पावर माइनस इन्फिनिटी, और ये वाली लिमिट पुट जीरो पुट करोगे तो माइनस ई की पावर जीरो, और यहाँ से आपके पास आ गया minus one over S minus A, और ये जीरो माइनस वन आ गया। ये माइनस और ये माइनस मिलके प्लस हो गए तो ये आपके पास आ गया one over S minus A के इक्वल आंसर। तो अब ये जो आपके पास Laplace transform आई है ई की पावर ए टी की, वो आ गई है one over S minus A. इसमें हमने क्या अज्यूम किया है, हमने अज्यूम किया एस ग्रेटर देन ए है। अगर इसके अपोजिट होता तो फिर क्या होना था, फिर यहाँ पे ई की पावर में माइनस इन्फिनिटी नहीं था आना, यहाँ पे अगर इसके अपोजिट होता फिर ई की पावर में इन्फिनिटी आ जाना था, फिर टोटल आंसर जो है वो आपका इन्फाइनाइट हो जाना था, और फिर Laplace transform एग्जिस्ट नहीं करनी थी। इसकी Laplace transform सिर्फ तब एग्जिस्ट कर रही है अगर एस ग्रेटर देन ए होता है तो। अगर एस जो है वो लेस देन ए हो जाए या इवन इक्वल टू ए हो जाए, इक्वल टू ए हो जाएगा तो ये चीज़ ही इन्फिनिट हो जानी है। तो इन दोनों केसेस में जो आपका ये फैक्टर है ये इन्फिनिट हो जाता है। जब ये फैक्टर इन्फिनिट हो जाए तो हम कहते हैं कि Laplace transform एग्जिस्ट नहीं कर रही। तो अभी तक हमारे पास जो चीज़ आई है सामने उससे हमने मजीद रिजल्ट्स भी निकालने हैं, सिर्फ रुक नहीं जाना वहां तक। हमारे पास आया है Laplace transform of e to raise power A t आया हमारे पास one over S minus A के इक्वल। यहाँ पे कंडीशन क्या है कि आपके पास एस जो है वो ग्रेटर देन ए होना चाहिए, या एस की बजाय आप कह लो कि A greater less than S होना चाहिए। उसके साथ साथ अगर हम यहाँ पे लिखते हैं कुछ उससे मिलती जुलती फॉर्म्स भी अभी कर लेते हैं, e to raise power iota A t आ जाता है, तो फिर यहाँ पे ये वाला मामला ख़त्म हो जाएगा बड़े छोटे वाला, क्योंकि आयोटा जो है वो एक इमेजिनरी नंबर है, तो इस वजह से हम इसकी ट्रांसफॉर्म जब फाइंड करेंगे तो वो हमारे पास सिमिलर मेथड से एस माइनस आयोटा ए के इक्वल आ जाएगी। जहाँ ए आ रहा है वहाँ आयोटा ए आ जाएगा, one over S minus iota A आ जाएगा। अगर आप Laplace transform फाइंड करते हो e to raise power minus iota A t की, तो यहाँ पे सिमिलर मेथड से आपके पास आ जाएगा one over S plus iota A. और अगर ई की पावर ए टी की बजाय जस्ट आ जाए ई की पावर माइनस ए टी, तो यहाँ पे भी ए की जगह माइनस ए रिप्लेस हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा one over S plus A.
और ऐसी सूरत में Laplace transform एग्जिस्ट करेगी चाहे ए एस से बड़ा हो चाहे छोटा हो। तो ऐसी सूरत में जो है वो ये कंडीशन नहीं है। इन दोनों सूरतों में भी यहाँ पे कंडीशन नहीं आएगी। कंडीशन सिर्फ तब आएगी जब ई की पावर ए टी की ट्रांसफॉर्म आप फाइंड करें। तो एक्चुअली होता क्या है कि जो हमने यहाँ पे लिखा हुआ था ई की पावर ए टी और ई की पावर माइनस एस टी, तो यहाँ पे दो फंक्शंस हैं और एक जो है वो एक्सपोनेंशियली डिके कर रहा है, दूसरा एक्सपोनेंशियली राइज कर रहा है। अगर राइज ज्यादा हो और फॉल कम हो तो होगा क्या कि एज ए होल जो है वो फंक्शन वो नीचे को नहीं जाएगा बल्कि ऊपर को जाएगा। तो अगर आपके पास ये ग्राफ है और ये एज ए होल अगर नीचे को जा रहा है तो इसका तो आप एरिया फाइंड कर सकते हो, ये तो फाइनाइट आएगा। जब आपके पास फॉल ज्यादा है राइज कम है, ग्राफ इस तरह से आएगा, इसका एरिया फाइनाइट होगा। जब एक्सपोनेंशियल इंक्रीज ज्यादा हो रही हो, ए बड़ा है एस से, तो इसका मतलब है कि इंक्रीज ज्यादा हो रही है और फॉल कम हो रहा है। ऐसी सूरत में आपका फंक्शन एज ए होल जो है वो ऊपर की तरफ ही जाएगा और ये ऊपर की तरफ चलता जाएगा और इसकी कोई लिमिट नहीं होगी, इस वजह से इसके अंडर जो एरिया है वो लामहदूद हो जाएगा। तो ये सिर्फ कब है, जब ई की पावर ए टी है। जब माइनस ए टी है इसका मतलब है कि दोनों फंक्शन ही फॉल कर रहे हैं। तो दोनों फंक्शन जब फॉल कर रहे हैं तो दोनों डेफिनेटली फिर तो एरिया जो है वो कम से कम ही आएगा, लामहदूद नहीं आ सकता। उसी तरह से अगर एक नंबर इमेजिनरी हो जाए तो उसमें फिर वो रियल सेंस में उसके अंदर ना राइज है ना फॉल है, तो फिर ई की पावर माइनस एस टी की वजह से ऑन रियल लाइन वो नीचे की तरफ फॉल करेगा और इस तरह से फिर भी एरिया जो है वो लिमिटेड आएगा। तो इन तीनों केसेस में हमेशा Laplace transform एग्जिस्ट करेगी और ई की पावर ए टी के केस में तब Laplace transform एग्जिस्ट करनी है अगर ए लेस देन एस होता तो। तो इस तरह से आज की वीडियो में हमने काफ़ी सारे फंक्शंस की Laplace transform पढ़ी है। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ मजीद फंक्शंस को स्टडी करेंगे और ये जो फार्मूलाज आज की वीडियो में हमने ड्राइव किए हैं इनको ही हम इस्तेमाल करेंगे।